दोस्तों, अनुपमा सीरियल के आज के एपिसोड की शुरुआत होती है समर द्वारा, यानी कि समर की आप सगाई है, आप तो जानते ही हैं। अनुपमा सजी धजी हुई है, कितनी अच्छी लग रही है, सारे लोग अच्छे लग रहे हैं। उनकी सगाई है तो अनुपमा कुछ स्पेशल की है, यानी कि लड़कों की तरफ़ से। देखिए, ये लिखा हुआ है, दूल्हे राजा। ऐसा वो बनाई है सबके लिए, सब लोग अपने कपड़े पे चिपका के जाएँगे उसको, जिससे लगेगा कि ये दूल्हे की तरफ़ से लोग आए हैं। सब लोग अवाक रह जाते हैं, खुश रह जाते बोलते हैं, काव्या बोलते हैं कि तुमको ऐसा कैसे सूझता है कि ऐसा कैसे बना लेती हो तुम? तो समर भी कहते हैं, इस पर सब बोलते हैं, वाह माँ। सब समर बोलते हैं कि माँ, ये तुमने कब कर लिया? तो कह रहे कि हमारे पास क्या टाइम है, सो खाली बैठे थे तो सोचते हैं कि क्या करना चाहिए। और मैं नहीं चाहती कि समर के शादी में कुछ भी कमी रहे। मैं चाहती हूँ कि कोई कमी नहीं रहे, क्योंकि मेरा बगुड़ा का स्पेशल शादी है ना तो इसीलिए कोई कमी नहीं रहना चाहिए। सब हँसते हैं, वनराज भी हँसते हैं, सब लोग हँसते हैं इधर। तब तक वो क्या बोलते हैं, ये माँ लीला बोलती हैं कि हाँ शादी तो हो जाएगी, फिर डिम्पी होकर अभी शादी का कोहराम है, उसके बाद डिम्पी आके कोहराम बचाए, बनाएँगी, घर में मचाएँगी। और उनका कोहराम होगा जो असहनीय होगा। तो अनुपमा देखती हैं उनको, समर को, कि वो देखते ही रह जा रहे हैं। तब बोलती हैं कि अरे अभी तो वो सब छोड़िए, अभी तो शादी का कोहराम है ना, अभी यहीं मचाने चलते हम लोग, इतना डांस करेंगे ना समर की, सब लोग देखते रह जाएँगे। फिर सब लोग वो बात भूल के हंसने लगते हैं, क्योंकि रियल बात है कि उस लीला के बात में कुछ खासियत होती नहीं है, तो उसको सीरियस देख के क्या करेंगे, दुखी मिलेगा तो उससे अच्छा कि उसको नज़रअंदाज करके और आप अपने आगे बढ़िए, काम के आगे, काम पे फोकस करना चाहिए। इधर देखिए अनुपमा और समर खुश हैं क्योंकि शादी हो रही है, वो माँ है, उनके बेटे हैं, सारे लोग खुश हैं। इधर डिम्पी को सजाया जा रहा है और डिम्पी को ये सजा रही हैं पाखी। तो बोलती है कि देखो उस घर में जा रही हो, सब लोग अच्छे बनते हैं, अच्छी बहू बन के सोचते हैं जाने के लिए, लेकिन उसका हश्र क्या होता है वो तुमको शायद नहीं पता है। तो मैं बता देती हूँ कि जो जो भी अच्छी बहू बनना चाहता है, खास करके जो लीला है बा, उनके उनसे तो दूर ही रहना चाहिए। तो तुम जब जा रही हो, सब लोग अच्छा बनना चाहते हैं, देखो अनुपमा अच्छी बनी, काव्या अच्छी बनी, क्या मिला अनुपमा को? कुछ नहीं मिला, उसका पूरा परिवार बिखर गया। काव्या को कुछ नहीं मिला, वो बड़े घर से आई थी, एकदम स्ट्रॉन्ग गर्ल थी, उसको कुछ नहीं मिला। किंजल देखो कितनी स्ट्रॉन्ग घर की औरत है, लेकिन उसको भी कुछ नहीं मिला। तो अच्छे बनने से कुछ नहीं मिलता है, हाथ में कुछ नहीं बचता है।
तो तुम एक अच्छे बहू का किरदार निभाते निभाते रह जाओगी तो ये मत भूलना कि अच्छा नहीं बनना है, अपना काम करते जाना है और ख़ास करके बाहर से मुँह नहीं लड़ाना है। फिर बोलती हैं कि उनका बिंदी चिपकाती है dimple का, फिर बोलती है कि बाबा बाबा ब्लैक शिप। तो बोलती हैं कि नहीं नहीं, बा को ये ब्लैक शिप बोलना तो गलत है, कुछ ज़्यादा ही हो जा रहा है, ये तो अच्छी बात नहीं है। वो समझाती रहती तब तक इधर अनुज का प्रवेश होता है, यानी अनुज एंट्री करते हैं, बोलते हैं कि हाँ डिम्पी और बाकी तुम लोग शायद इम्पोर्टेंट बात कर रही थी, I am sorry तुम लोग को डिस्टर्ब किया, कोई ख़ास बात है तो बोलो। तो बोलती है कि नहीं कोई ख़ास बात नहीं है ऐसा, आप बात कर सकते हैं। इधर डिम्पी भी बोलती हैं, सारे लोग बोलते हैं। तो फिर क्या होता है आप जानते ही हैं, डिम्पी को भड़काना चाह रही है पाखी और इधर सब लोग खुश होते हैं। फिर सब लोग इधर लड़की की तरफ ही इंतज़ार करते रहते हैं, सब लोग लड़की की तरफ वेट करते हैं और सजावटी का सब प्रोग्राम अच्छे से करते हैं। माया बोलती हैं कि मैं जानती हूँ कि अनुपमा अब ज़्यादा कुछ नहीं करेगी, ये तो डिम्पी बोलती है कि तुमको कैसे पता वो यहीं पे रहेगी, रह जाए तो। तो फिर कहते हैं कि जैसे तुमने मेरी आंखों में झाँक के पढ़ लेती है ना कि मेरे में क्या चल रहा है, से मैं भी अनुपमा के दिमाग में झाँक के पढ़ सकती हूँ कि वो क्या कर सकती है क्या नहीं, तो उसका टेंशन मत लो। उसके बाद ये बोलते हैं कि किंजल सब सारे लोग की बहुत अच्छे लग रहे हैं, दूल्हों को दूल्हे को शाबाशी देते हैं। फिर डांस करती रहती है ये। इधर काव्या को तो आप जानती ही होंगे, तो काव्या जो है और वनराज इत्तेफाक से वॉशरूम में मिलते हैं, या कि कह लीजिए बैंक बैंकअप में जो भी ये कमरा है उसमें मिलते हैं। फिर बोलती हैं कि वो बोलते किसी बात पे बोलते हैं कि आज मेरे समर की शादी है, लेकिन तुम ये कैसे जानोगे कि, क्योंकि वो आगे बोलने ही वाले थे कि तुम तो बेऔलाद हो। तो उस पर वो बोलते हैं कि सॉरी सॉरी मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया, मैंने तुमको ठेस पहुंचाने के लिए नहीं बोला। उस पर काव्या बोलती हैं कि वो याद करती हैं कि वनराज एक पिता बनने वाला तो उसका अधिकार है जानने का, तुम उससे छुपाओ मत, उसको बता देना। तो बोलती हैं काव्या कि मैं जानती हूँ कि अच्छा जगह नहीं है, आज समर की शादी है, इस बीच मैं तुमसे बता रही हूँ कि तुम, मैं भी माँ बनने वाली हूँ, तुम बाप, तो मैं प्रेग्नेंट हूँ, ये बताती है। और इससे मुझे तुमसे कोई वो नहीं, वो आश्चर्यचकित रह जाते हैं जानते हैं तो। फिर बोलते हैं कि मैं नहीं तुमको ऐसा बोलूँगी कि तुम इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लो, क्योंकि ये तो कंप्रोमाइज़ कंप्रोमाइज़ करना हो जाएगा, समझौता हो जाएगा, तो मैं ये नहीं चाहती, रिश्तों में प्यार चाहिए होता है, समझौते से रिश्ता नहीं चलेगा। तो मैं अपने बेटे को खुद पालूँगी, मुझे एक बेटा चाहिए, मुझे एक बच्चा चाहिए, वो बेटा हो चाहे बेटी, मुझे एक सुखद एहसास चाहिए था जो तुमने दिया वनराज, इससे बड़ा गिफ्ट कुछ नहीं हो सकता है। मैं एक माँ आखिर बनने वाली हूँ, मैं बहुत खुश हूँ और मैं नहीं चाहती तुम मेरा कोई मदद करो, मैं अकेले कर लूँगी। और रही बात इसकी तो कि कि मैं इस अच्छा कंडीशन नहीं था बताने का, खुशी का माहौल है। तो तुम बुरा मत मानना, ये भी मत सोचना कि मैं बदला ले रही हूँ तुमसे। ऐसा कुछ नहीं है, मैं अकेले देख लूँगी। तो बोलते हैं कि क्या? वो कहती हैं कि किसी को नहीं पता है घर में सिर्फ़ अनुपमा के सिवा। तो फिर वो सोचते हैं कि क्या माँ बनने वाली वहाँ से बोल के चली जाती इधर डिम्पी जो है,
वो कहती हैं कि तुमने कोई बैंक अकाउंट है जो रद्द हो गया है तो, तो ये निकलेगा तो वो कहती तुम टेंशन मत लो, तब तक अनु जाते हैं, सारा सामान ठीक करवाते हैं।
कैसे निकल
तो बात करते हैं तो बोलते हैं कि जानते हैं आप पाखी को तो बोलती हैं कि
पाखी नाम है या डिम्पी कुछ नाम है उनका, dimple करके जो दुष्टाई करती हैं। तो वो बोलती हैं कि माया तो तुम शादी के बाद
तो जाओगी ना मुंबई? तो बोलती हैं, अनुज बोलते हैं, नहीं, मैं नहीं जाऊँगी, मैं नहीं जाऊँगा। तो कहते हैं कि हाँ जाना भी नहीं चाहिए, आपका यहाँ बिज़नेस है, आप खुद संभालिए। लेकिन ये डिम्पी और dimple तो खुद हड़पने के चक्कर में है। तो कहती है तो कहते हैं कि तुम आ जाओ तो उसकी तो छोटी अनु की।
पढ़ाई लिखाई है वो कैसे होगा? वो आखिर कैसे हो सकता है? उसकी पढ़ाई नहीं रुकेगी, तब तक इधर आते हैं ये इनके भाई अनुज के। बोलते कि तुम्हारी तो यहाँ ज़रूरत है, अंकुश आते हैं। तुम्हारी तो यहाँ ज़रूरत है, तुम्हारा यहाँ पूरा कमांड है, तुम्हारा यहाँ जॉब है, तुम्हारा कारोबार है, तुम यहाँ छोड़ के कैसे जा सकते हो? वैसे भी मैं अकेले कितना दिन तक संभालूँगा भाई, तुमको यहाँ रहना चाहिए। तो देख के गुस्साती हैं उनको, फिर बोलती है कि हाँ रहना चाहिए। फिर माया भी बोलती है हाँ अनुज, यहाँ तो मेरा घर है, फिर पाखी भी चली जाएगी, डिम्पी चली जाएगी, तो यहाँ कौन रहेगा, खाली घर रहेगा और ये मुझे अपना अपना सा लगता है, खालीपन मेरे रहने से नहीं रहेगा। तो इस पे डिम्पी बोलती हैं कि मेरे रहने से मतलब अनुज की जगह तुम लोगी, अनुपमा की जगह तुम लोगी। इस पे अनुज बोलते हैं कि तुम ये गलत बोल रही हो डिम्पी, अनुपमा की जगह कोई नहीं ले सकता, वो चाहे दिल हो, चाहे रिश्ता हो, चाहे घर हो, जिसका जो जगह है वहीं रहेगा और अनुपमा का जगह कोई नहीं लेगा। तो बोलते हाँ हाँ अनुज। फिर बोलते कि तब तुम लोग नहीं जाओगे। इधर देखिए ये ऐसे मुंह बनाई हुई है क्योंकि वो अनुज ने ऐसा बोला है अनुपमा को लेकर। इधर काव्या बताती रहती हैं।
अपना बताते बताते रोने भी लगती हैं कि तुमने बहुत अच्छा गिफ्ट दिया, thank you वनराज। अब मुझे तुमसे कोई बदला नहीं लेना है, मैं पिछली बातों को भी भुला चुकी हूँ, तुम thank you, तुमने मुझे असल में एक औरत बना दिया, एक माँ बना, एक सुखद एहसास दिया, जिसके लिए thank you. उधर अब कल के एपिसोड में आने वाला है, देखिए कल रात के एपिसोड में क्या आएगा हम जानते हैं। तो कल के एपिसोड में बारात आएगा लड़के और लड़की की तरफ़ से, दोनों का माहौल एकदम देखिए सजा धजा हुआ है। तो कल डांस करते हुए आएँगी तो अनुपमा बोलती हैं लड़के की तरफ़ से, लड़के की तरफ़ से कि लड़के की तरफ़ से दूल्हा डांस करेगा। तो अनुज जी बोलते हैं हाँ तो कोई बात नहीं, लड़की की तरफ़ से भी लड़की डांस करेगी, वो क्यों खाली रहेगी। फिर दोनों खुश रहते हैं। देखिए दोनों डांस करते हुए सारे लोग आते हैं लड़के और लड़की की तरफ़ से। और कल के एपिसोड में तो धमाल मचने वाला है, क्योंकि जानने की बात है समर की शादी है, तो उसमें शो का तड़का भी लगेगा, कुछ ना कुछ ज़रूर लगेगा।
धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।